Welcome students, आज हम नेक्स्ट डे के लिए WORK POWER ENERGY के PREVIOUS YEAR QUESTIONS का आइडिया लेने के लिए बैठे हैं। हमने पिछले वीडियो में आपसे बात करी थी जिसके अंदर हमने WORK POWER ENERGY के इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स को रिवाइज किया था। अब आइए 2019 के क्वेश्चन से शुरू करते हैं। इसमें देखा यह गया कि हर साल लगभग दो क्वेश्चन WORK POWER ENERGY से आते हैं। सिंपली मतलब आठ नंबर आपके इसमें आने हैं और इनमें कॉन्सेप्ट लिमिटेड है जो यूज हो रहे हैं। इनफैक्ट कोलिजन का कॉन्सेप्ट और WORK ENERGY थ्योरम का कॉन्सेप्ट और एफ डॉट डी एस का, ये तीन चार कॉन्सेप्ट ही बार बार घूमकर आ रहे हैं। आइए देखते हैं इसको। पहला क्वेश्चन पढ़ लीजिए आप। आपने क्वेश्चन पढ़ लिया होगा। अब देखिए, पहली चीज है मास 5m का टूटता है। टूटता है भी मैंने आपको बताया था, इट सडनली ब्रेक्स, ऐसे शब्द या एक्सप्लोजन टेक्स, उन सब में एक बात बड़ी क्लियर है, हमारा मोमेंटम कंजर्वेशन होना है। क्लियर? हमारे पास दो फ्रेगमेंट मास m के हैं जिनकी वेलोसिटी आपको आपस में परपेंडिकुलर दी गई है। ऑब्वियसली जो तीसरा मास बचेगा उसका मास 3m होना चाहिए क्योंकि ओरिजिनली 5m मास है। हमने 5m मास को लेना है। आपको मालूम है इनिशियल मोमेंटम जीरो है, फाइनल भी जीरो होना चाहिए। इसकी मदद से हम सबकी वेलोसिटी निकालने की कोशिश करते हैं। आइए, ये हमने सबसे पहले मास ले लिया, हमने छोटे वाले मासेस को m बनाया, वो एक ऊपर भाग गया, एक लेफ्ट भाग गया, क्योंकि हमें दोनों परपेंडिकुलर डालने थे। अब ऑब्वियसली हमारे पास जो 3m का मास है उसको इधर भागना पड़ेगा, हमने उसकी वेलोसिटी को v1 मान लिया। अब mv और mv इन दोनों का मोमेंटम जो भी होगा, मतलब दोनों छोटे मासेस का मोमेंटम जो भी होगा, 3mv1 उसके बराबर होना चाहिए। बड़ी सीधी सी बात है। अब क्योंकि 3mv और मतलब mv और mv बराबर है, इसलिए उसका मोमेंटम उसके बिल्कुल सेंटर में जाएगा, इसलिए हम कॉस थीटा वाला कंपोनेंट नहीं लगाते, हम स्ट्रेट अवे मैग्नीट्यूड से काम कर सकते हैं इसमें। तो हमने क्या किया, सबसे पहले मोमेंटम निकाल लिया mv square plus mv square, क्योंकि दोनों horizontal square plus vertical square से mv रूट टू आ गया। उसके बाद हमने इसको इक्वेट करना है 3mv1 से, जिससे आप v1 की वैल्यू निकाल पाएंगे। हमने इससे v1 की वैल्यू निकाली रूट टू बाई थ्री we. अब मेरे पास तीन मास हैं, तीनों की वेलोसिटी पता है, क्या आप तीनों की ENERGY निकाल सकते हैं? मेरे ख्याल से कोई प्रॉब्लम नहीं है। हाफ एम वी स्क्वायर एक का, हाफ एम वी स्क्वायर दूसरे का और half M three M into V one square कर देंगे। आइए करते हैं। ये देखिए, हमने तीनों मासेस की ENERGY ले ली। शुरू के दो मासेस की ENERGY एम वी स्क्वायर आ गई, तीसरे मास को ऐड करके हमारे पास जो टोटल ENERGY आ रही है वो क्या आ रही है, four by three M V square.
शुरू वाले दोनों एम वी स्क्वायर बन गए और बाद वाले के अंदर आपने one by three M V square आपके पास आ गया। आपने देखा four by three M V square इसकी energy रिलीज्ड है। सो, ये था आपका 2019 का उड़ीसा का एक क्वेश्चन। आइए आगे देखिए, ये क्वेश्चन, ये भी उड़ीसा का क्वेश्चन था और ये मैं समझता हूं ऐसा क्वेश्चन है। पिछला क्वेश्चन तो आपने देखा बहुत आसान था, ये क्वेश्चन ऐसा जिसमें थोड़ा सा आपको लॉजिक सिर्फ ये समझना है जो मैंने आपको बताया था कि फोर्स डिस्प्लेसमेंट का ग्राफ किसके बराबर है, वर्क का, और एफ डॉट डी एस में आपने ये ध्यान देना है जो हमारा एक्स एक्सिस से ऊपर वाला होता है वो पॉजिटिव वर्क होता है और नीचे वाला नेगेटिव वर्क होता है। अब क्वेश्चन पढ़ लीजिए आप। अब आपको 8 और 12 के ऊपर, 8 माने x इक्वल टू एट और x इक्वल टू 12 के ऊपर ये आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है वेलोसिटीज। अब आपको 8 वाले में तो मैं समझ नहीं समझता कोई भी प्रॉब्लम होनी चाहिए, क्योंकि आपके पास एफ डॉट एस 8 मीटर तक पॉजिटिव ही है। तो हमको क्या करना है, दो रेक्टेंगल को जोड़ना। मान लीजिए छोटे छोटे रेक्टेंगल हमारे पास दो हैं, इन दोनों को हमने जोड़ के area under graph till 8 metre हमें पहले निकालना है, और वो आपने निकाला 20 इंटू फाइव एंड 10 इंटू थ्री करके। क्लियर? ये बना 130 जूल्स, और इस 130 जूल की मदद से आप क्या निकाल सकते हैं, आप इसकी वेलोसिटी निकाल सकते हैं, because half M V square से निकाल सकते हैं आप। मास आपके पास 500 ग्राम है विच इज हाफ के जी, तो आपने उसको इक्वेट करके हाफ एम वी स्क्वायर को थ्री हंड्रेड, वन थर्टी से इक्वेट किया, आपके पास वी स्क्वायर की वैल्यू 130 इंटू फोर आ गई, और हमारे पास इससे वी की वैल्यू आ जाएगी। इसका मतलब ये क्लियर हो गया 23 मीटर पर सेकंड से कि एक नंबर आंसर नहीं है, 4 नंबर इसका आंसर नहीं है। वैसे तो अब इसके बाद इमीडिएटली आप थोड़ा लॉजिक लगाकर भी इसका आंसर निकाल सकते हैं, हम लॉजिक को बाद में बात करेंगे, पहले आपसे कैलकुलेट करके निकलवा देते हैं। अब उसके बाद उसने पूछा 12 मीटर तक। अब 12 मीटर तक क्या है, 8 मीटर से देखिए 10 मीटर तक मेरा ग्राफ नीचे है, माने 8 से 10 के बीच में मेरा वर्क डन नेगेटिव है, और फिर 10 से 12 वर्क डन पॉजिटिव है। तो हमने वही काम करना है, एरिया अंडर निकालना है, फ्रॉम 8 टू 12 आइए निकालते हैं। तो हमारे पास एरिया आप देखिए 8 से 10 के बीच में मेरे पास एक, हमारे पास एक रेक्टेंगल है जो 20 तक को यहां पर टच करता है, ये वाला रेक्टेंगल है 8 से, और ये छोटा ट्रायंगल है। मैंने इनका पूरे का एरिया निकाल दिया, minus twenty into two plus one by two minus five into two, क्योंकि इसकी वैल्यू माइनस फाइव तक आ जाएगी छोटी वाली, इंटू टू। अब लेकिन जो 8 से 10 से 12 वाला है, 10 to 12 is going to be positive obviously, तो उसको मैंने ऐड किया, तो मेरे पास आंसर माइनस ट्वेंटी फाइव आया। इसका मतलब यह हुआ, पहले आपने 130 जूल्स काम किया, अब माइनस ट्वेंटी फाइव कर दिया, तो मेरे पास बचा हुआ मार्क हो गया Half m v square 105 joules. ठीक, अब हमने निकालना है वी स्क्वायर की वैल्यू 105 इंटू फोर आ गई, तो अब देखिए मेरी वी की वैल्यू 20.6 आ गई। अब मैं आपको बता रहा था हम कॉन्सेप्ट से भी इसको काम कर सकते हैं। देखिए जब मेरे पास वैल्यू 23 मीटर पर सेकंड आ गई तो मेरे पास ऑप्शन ये बचा कि नंबर 2 और नंबर 3 में से एक ऑप्शन है। अब ग्राफ को देख करके आप चेक कर सकते हैं कि बिटवीन 8 टू 10 आपका नेगेटिव वर्क है और 10 टू 12 पॉजिटिव वर्क है, और नेगेटिव वर्क का एरिया आप ग्राफ से देखकर ही आपको लगेगा it is much much more than the positive work. इसका मतलब अब इसकी ENERGY कम हो जानी चाहिए, और जब ENERGY कम हो जाएगी तो ऑब्वियसली इसकी वेलोसिटी भी कम हो जाएगी। तो इस कॉन्सेप्ट को यूज करके आप देख सकते हैं सेकंड और थर्ड में 24.4 मीटर पर सेकंड आंसर आ नहीं सकता because 24.4 metre per second is more than 23। Only option would have been 20.6 metre per second. तो ये उस समय जब आपको जल्दी लगी हो क्वेश्चन कर तो आप ये कॉन्सेप्ट को इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन यदि आप आ, उसको हटा करके दिमाग में ये रखिए कि मैं पूरा क्वेश्चन सॉल्व करके करूं तो वो हमेशा ही आपके लिए बेटर रहेगा, उसको हमेशा माइंड में रखिए। चलिए अब हम इसके बाद चलते हैं, अगला क्वेश्चन फिर देखते हैं। अब इस क्वेश्चन को आप देखेंगे, इस क्वेश्चन के लिए ये देखिए, अब हमारे पास F दिया है आपको और 10 से 20y के बीच में 10 plus 20y is the force and displacement is along y axis part, क्योंकि y अच्छा कैसे पता लगा कि डिस्प्लेसमेंट अलोंग y axis है? आप देखेंगे वैल्यू क्या दी है, y is equal to 1 to 0 to 1 metre, इस वजह से, ठीक है। तो इस वजह से आपको पता है y पर चलना है। अब इसका मतलब अब f डॉट dy का इंटीग्रल करेंगे, आपको पता है इंटीग्रल करना है, फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए, y to the power n का integral y to the power n plus one divide by n plus one होता है, और फाइनल लिमिट आपने 1 लेनी है, लोअर लिमिट आपने 0 लेनी है। आइए हमने इंटीग्रल करना है, अब इंटीग्रल कर दिया 0 से 1 के बीच में 20 प्लस टेन वाई डी वाई। अब आप देखिए इसकी वैल्यू 20y आ जाएगी <laughs> क्योंकि 20 का इंटीग्रल 20y हो जाएगा, 10y का 5y स्क्वायर हो जाएगा, because it is going to be 10 into y square upon 2। अब आपने 1 और 0 की वैल्यू पुट कर देनी है, आपके पास जो फाइनल आंसर आपके सामने आया that is coming 20 plus 5 25 joules, वो इसका आंसर आ गया। अगेन ये WORK POWER ENERGY के प्रिंसिपल पर बेस्ड है, क्योंकि आपने फोर्स दिया, आपको dy वर्क दे दिया उसने अलोंग वाई एक्सिस, तो आपको ये वैल्यूज मिल गई हैं। अब आप इनको यूज करेंगे और ENERGY निकाल लेंगे। ये क्वेश्चन फिर अगेन बहुत आसान था, पिछला ग्राफ का क्वेश्चन हम कह सकते हैं थोड़ा टफ था, अब तो क्वेश्चन बहुत आसान है। ये नॉर्मल वाला जो हमारा NEET का पेपर हुआ था मई में, उसका क्वेश्चन है। और एक आगे देखिए, अब ये देखिए फिर से कोलिजन का क्वेश्चन आया, आप आराम से जरा एक मिनट पढ़ लीजिए जी। अब देखिए चार एम का मास चल रहा था, वेलोसिटी उसकी u थी, दूसरी बॉडी की टू एम की रेस्ट पर है, कोलिजन इज हेड ऑन और इलास्टिक इन नेचर है, ठीक है, हेड ऑन कोलिजन है, इलास्टिक इन नेचर है। सो, अब सवाल यह है, जब देखिए जब उसने कह दिया, अब इसमें ऑप्शन में काम कर सकता था कि energy बाद में पूछता, तो आपको ये क्लियर होना चाहिए कि collision is elastic in nature है, इसका मतलब काइनेटिक energy में चेंज नहीं आने का। लेकिन क्वेश्चन क्या देख रहा है, after the collision the fraction of energy lost by colliding body A, तो ए में जितना लॉस हुआ बी ने उतना गेन किया। आइए ये देखिए, हमने पहली इक्वेशन बना दी मोमेंटम कंजर्वेशन के लिहाज से। आप देख सकते हैं फोर एम वी और बाद में मैंने इसकी वेलोसिटी we one मान ली, उसकी we to मान ली, तो ये मैंने पहला ले लिया। और फिर उसके बाद हमारे पास इस सिचुएशन आ गई है two U is equal to two V one plus V two. अब U one minus V, V one की वैल्यू मैंने निकाल ली है, वी टू बाई टू हो गई। अब ध्यान दीजिएगा, ये मैंने वैल्यू निकाली क्योंकि मुझे लास्ट में वैल्यूज निकालनी पड़ेगी वी वन वी टू की। अब मैं बात करता हूं energy से। अब energy वाइज शुरू की energy अब देखिए half into four M into U square, बाद वाले फोर एम की वेलोसिटी हमने वी वन मानी है और टू एम की वी टू मानी है। इसको जब हमने इक्वेट करके दोबारा सॉल्व किया तो two U one square is equal to two V one square plus V two आ गया। अब हमारे पास U one square minus V one square V two square by two आ गया। अब हम u माइनस वी वन को u plus V one into U minus V one में तोड़ देंगे और उसके बाद डिवाइड कर दिया तो मेरे पास u plus V one equals to V, V two आ गया। ये कहां से आया मैंने आपको बताया, हमने u plus V one square को u plus V one into u minus V one कर दिया, u minus V one की वैल्यू पुट कर दी वी टू बाई टू और हमारे पास u plus we one की वैल्यू ये आ गई। इनको सॉल्व करेंगे हमारे पास तो हमारे पास वैल्यू आ जाएगी। वी टू की value two U minus V one थी हमारे पास शुरू में, उसको सॉल्व किया इनको, वी वन की वैल्यू you by three आ गई। और अब रह गया हमारे पास energy. देखिए मैंने वी टू नहीं निकाला, क्यों नहीं निकाला, मुझे चाहिए ही नहीं था, मुझे सिर्फ ये निकालना है कितनी energy लॉस हुई है। मेरे पास दो तरीके थे, या तो मैं बी की energy निकालता और इनिशियल से उसको डिवाइड कर देता तो मेरे पास आंसर आता। अब यहां पर हमने क्या किया, हमने energy निकाली ई वन माने चक-, टक्कर से पहले की, कोलिजन से पहले की थी, which was half M, half into four M U square. और बाद वाली क्या है, हमारे पास वेलोसिटी कितनी आई थी, you by थ्री, तो आप उससे बाद की energy निकाल लीजिए ई टू की। अब हमारे से पूछा गया है E two upon E one की वैल्यू हमसे पूछी गई है।
Change energy कितनी आई है हमसे, आप निकाल लिया। Energy, fraction of energy loss पूछा गया था, फ्रैक्शन माने पहले चेंज करेंगे, अब आप उसको डिवाइड करेंगे ए से, तो मेरे पास वैल्यू आ गई eight upon nine. Is it very clear? अगर आप यहां पर we one न निकालते और we to को निकालने की कोशिश करते, अगर आप we one न निकाल करके आप we to को निकालने की कोशिश करते तो आपके पास फिर वही बात आनी, we to की वैल्यू उस तरीके से आती कि आप we to में जो energy है और इनिशियल उसमें डिवाइड करके आपका आंसर आ सकता था। तो ये थे जो क्वेश्चन आपने प्रीवियस ईयर के, लास्ट ईयर के चार क्वेश्चन देखे आपने। आपने देखा कि दोनों ईयर, दोनों पेपर्स में एक एक क्वेश्चन आया, पर अगेन लॉजिकली आप देखिए क्या क्या पूछा जाता है, मेनली कोलिजन के ऊपर और साथ में कोलिजन से आगे चलते आपसे जो पूछा गया वो एफ डॉट डी एस के ऊपर। क्लियर? अब ये 2018 का भी क्वेश्चन आपके सामने लेते हैं जिसमें कोएफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन निकालना है। जरा देख लीजिए क्वेश्चन को। पहली बॉडी चल रही है, दूसरी बॉडी रुकी हुई है, और पहली वाली बाद में रुक जाती है और दूसरी वाली चलती रहती है। तो अब हमारे पास सिर्फ मोमेंटम कंजर्वेशन लगाना है। देखिए कोलिजन का अगर हमारे को पता है इलास्टिक कोलिजन है तो मैं जानता हूं ई की वैल्यू वन है, और अगर परफेक्टली इलास्टिक है तो जीरो है। लेकिन इस केस में हमारे पास रेस्टिट्यूशन निकालना है। रेस्टिट्यूशन इसका मतलब इसकी वैल्यू कुछ और होगी, और आपको मालूम है परफेक्ट इलास्टिक की वैल्यू वन, परफेक्टली इनइलास्टिक की जीरो, और कभी भी कोएफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन एक और जीरो के बीच में आया। आइए पहले डेफिनेशन याद करें, velocity of separation upon velocity of approach. तो मैंने शुरू का मोमेंटम कंजर्वेशन लिया m into v plus four m into u, क्योंकि हैवी बॉडी हमारे पास स्टेशनरी थी। बाद में क्या हुआ, पहली वाली बॉडी रुक गई और दूसरी वाली चलती रह गई, तो मेरे पास v one v by four आ गया। अब, अब वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन मेरी क्या ओनली v by four है, क्योंकि दूसरी रुक चुकी है। इसी प्रकार से वेलोसिटी ऑफ अप्रोच क्या है ओनली v, क्योंकि दूसरी रुकी हुई थी। सिंपली इनको डिवाइड कर दिया मैंने और मेरे पास वैल्यू आ गई one by four which is point two five. तो ये आपने देख लिया, ये 2018 का। आई प्रिज्यूम ये क्वेश्चन अब आपने देख लिए हैं, जरूरत पड़ेगी इनके और वीडियो तो आपको दे दिए जाएंगे, पर आप इनको यूज करें और इंजॉय करें, फ्रेंड्स को बोले इसको इस्तेमाल करें। आपको किसी और टॉपिक की वीडियोस की जरूरत हो मुझे जरूर बताएं। Thank you and all the best.